आप बात करेंगे antibiotics मिथ और फैक्ट्स पर। एक बार डॉक्टर साहब से बात कर लें।
गुड इवनिंग मेरे यंग मित्रों। लास्ट लाइन में जो बैठे हैं, बात कर रहे हैं प्लीज देखिए, इस समय, इस दिसंबर में शायद हर किसी के घर में या पड़ोस में किसी को खांसी हो रही है, किसी को जुकाम हो रहा है, कोई 102 बुखार लेके बैठा है। तो मैंने सोचा आज मैं बात करूँ इन बीमारी, इस पर्टिकुलर दवाइयों पे जिनको हम लोग antibiotics बोलते हैं। ये नेक्स्ट देखिए, सबसे पहले मैं एक छोटा सा इंट्रोडक्शन दे दूँ। ये अपने बहुत प्यारे से मित्र हैं, इनको हम लोग बैक्टीरिया बोलते हैं। और ये बैक्टीरिया इसको दिस इज नॉट मूविंग ये बैक्टीरिया लगभग जब से सृष्टि का निर्माण हुआ है तब से बैक्टीरिया हैं। और आप और हम फन्ने खां हार्डली कितने साठ लाख सालों से इस धरती पे हैं, और हम समझते हैं कि हम इंसान होने के नाते सबसे स्मार्ट लोग हैं। ये जीव जो हैं, जीते जागते जीव, ये हमसे कहीं ज़्यादा स्मार्ट हैं, हमसे कहीं ज़्यादा अडेप्टेबल हैं, और इसलिए हमसे कहीं ज़्यादा इज्जत के हकदार हैं। देखिए, ये समझिए कि आपका मेरा शरीर जो है उसमें हमारी अपनी कोशिकाएँ आधे से भी कम हैं। ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है। So almost 57% of what we are is not our own human cells. हमारी शारीरिक कोशिकाएँ अगर आप देखेंगे, मेरे शरीर के चारों तरफ जितने बैक्टीरिया हैं, मेरे अंदर मेरे पेट में जितने बैक्टीरिया हैं, वो लगभग टोटल 57% हैं और मेरा अपने सेल्स 47% हैं। So there are almost it much more 40 trillion bacterial cells around us. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये समझना कि बैक्टीरिया एक लिविंग सेल, लिविंग है, एक कोशीय है अगर मैं हिंदी में बात करूं तो, और इतने छोटे होते हैं कि अगर मैं हजार बैक्टीरिया को साथ रखूं तो एक आपके पेंसिल इरेजर से भी छोटे पाए जाएंगे।
नाउ सारे बैक्टीरिया बुरे हों ये महत्वपूर्ण नहीं है, कुछ अच्छे भी होते हैं। आ, बहुत सारे बैक्टीरिया अगर अपने पेट में होते हैं और अगर आज बैक्टीरिया नहीं हो तो आप और मैं जिंदा ना रहें। They digest food, they absorb nutrients. बहुत सारे विटामिन जो हमारे बॉडी में बनते हैं वो बैक्टीरिया पैदा करते हैं, बी सिक्स, बी ट्वेल्व। तो ये इंपॉर्टेंट है कि बैक्टीरिया को बुरा ही ना माना जाए। They protect us against dangerous relatives. उनके अपने जो रिश्तेदार हैं, जो खतरनाक रिश्तेदार हैं, एक ही बैक्टीरिया हमें दूसरे बैक्टीरिया से बचाता भी है। दे प्रोड्यूस एसिड्स जो दूसरे बैक्टीरिया को बढ़ने से प्रिवेंट करते हैं और वो हमारे इम्यून सिस्टम को स्टिमुलेट भी करते हैं। नाउ क्यों इंपॉर्टेंट है आज antibiotics की बात करना? मैं यहाँ किसी मजबूरी में antibiotics की बात कर रहा हूँ, क्योंकि हम जहाँ इस समय खड़े हैं हमारे काल में, हम फिर वहीं जा रहे हैं जहाँ हम ट्वेंटियथ सेंचुरी से पहले थे। देखिए, बैक्टीरिया बेनिफिशियल तो है, लेकिन खराब बैक्टीरिया जानलेवा है। So pneumonia, meningitis, streptococcal throat infection, food poisoning, typhoid, sepsis, septic shock, इस दुनिया में प्रतिदिन कम से कम दो लाख लोग मर रहे हैं बैक्टीरियल इन्फेक्शन से। कोई बात नहीं, ये तो पहले भी था। Now what has changed is this. देखिए, मैं फोर्टिस में था 2006 में, तब मेरे पास एक व्यक्ति आए जिनकी आयु बहत्तर साल थी। उनको बुखार था, खांसी थी, सांस लेने में दिक्कत थी। उनका डायग्नोसिस हुआ निमोनिया का। हमने एक एंटीबायोटिक दिया, उनको ये बैक्टीरिया था जिसका नाम स्यूडोमोनास है, और चार से पाँच दिन में इनका इलाज हो गया, ये ठीक होके चले गए। अब 2006 से 2022 में आई है, यानी कितने साल हुए? लगभग 14 साल। सेम हॉस्पिटल है, सेम आईसीयू है, सेम, और ये रियल केसेस हैं, मैं, मैंने बनाए नहीं है। एक व्यक्ति आते हैं, सेम सिम्टम लेके आते हैं, खांसी, सांस में दिक्कत, निमोनिया है, पहले ही घर में चार एंटीबायोटिक खा लिए। जब आपको जुकाम होता है तो सबसे पहले आप क्या करते हैं? आप या तो खुद ही, आजकल तो एजिथ्रोमाइसिन तो मूंगफली की तरह खाई जाती है, उसके बाद आपका ठीक नहीं होता तो आप जाते हैं हमारे केमिस्ट मित्र के पास, वो आपको दो गोली दे देते हैं कि ये खा लीजिए। मैं किसी को ब्लेम नहीं कर रहा हूँ, ये हमारी सोसाइटी की प्रॉब्लम है। वहाँ भी नहीं होता तो आप डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर को कहते हैं साहब मैं ऐसी तो खाया है, अब आप कोई दूसरी एंटीबायोटिक दे दीजिए। अगर डॉक्टर एंटीबायोटिक नहीं देता तो आप नाराज़ हो जाते हैं, ये तो बेकार डॉक्टर है। This is what happens. इन्होंने ऑलरेडी antibiotics खाई हुई थी, वर्स होने लगे, हमने हायर antibiotics पे लिया।
कोई फर्क नहीं पड़ा, वेंटिलेटर पे गए, ब्लड प्रेशर फॉल हुआ, we gave them him the highest possible antibiotics, वो नहीं बचे, चार दिन बाद उनकी मृत्यु हो गई। ये रीजन है कि मैं आपसे आज यहाँ बात कर रहा हूँ। देखिए, एक चीज समझिए, antibiotics क्या चीज हैं। एंटीबायोटिक बैक्टीरिया के अगेंस्ट उनको मारने के लिए बनी हुई दवाई है। आज इस पूरे हॉल में से अगर आप ये एक, एक मैसेज लेके चले जाते हैं तो मैं कहूँगा बहुत बड़ा अच्छा होगा ये। They are chemicals which help our immune system fight and kill the bad bacteria. They slow the growth of bacteria and help us recover quickly. अब एक मजेदार घटना बताता हूँ, antibiotics आए कैसे। एक साहब थे अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, इंग्लैंड में, तो ये रिसर्च कर रहे थे एंटी इस पे। तो इन्होंने क्या किया, जैसे बैक्टीरिया हम ग्रो करते हैं इन ऐसी डिश पे जो इनके हाथ में पेट्री डिश, तो ये पेट्री डिश में इन्होंने एक, एक मरीज का सैंपल लगा के फिर ये बोर हो गए थे, बोले मैं छुट्टी पे जा रहा हूँ। दो दिन छुट्टी पे चले गए और गलती से भूल गए कि उस पेट्री डिश को इंक्यूबेटर में रखना भूल गए। जब वो लौट के आए तो उन्होंने देखा कि उस पेट्री डिश पे कुछ फफूंदी यानी मोल्ड्स उग आए थे। और मजेदारी बात यह थी कि जहां जहां वो फफूंदी थी उसके आसपास बैक्टीरिया ग्रो ही नहीं कर रहा था। सो ही रियलाइज कि ये कोई ऐसा रसायन है इस फफूंदी में जो बैक्टीरिया को मारता है। ये पहला एंटीबायोटिक था जो सन 1928 में इन्होंने डिस्कवर किया, जिसको नाम दिया गया पेनिसिलिन का। और ये पेनिसिलिन वो वंडर ड्रग था जो जिसने करोड़ों लोगों की जान बचाई। So these are the big, आज तक अगर पहिए के बाद कोई बड़ा एडवांस हुआ है तो मैं कहूँगा एंटीबायोटिक का हुआ है। डेली कितने करोड़ों लोग बचते हैं इससे। But if you look at this, ये पूरा एंटीबायोटिक का इवोल्यूशन है, कहाँ से शुरू हुआ। ट्वेंटियथ सेंचुरी से पहले करोड़ों लोग मरते थे। मेरे जो सीनियर फ्रेंड्स यहाँ बैठे हैं, दिल, दिल रियलाइज, आपने पढ़ा होगा कॉलेरा से, हैजा से इतने लोग मर गए, तपेदिक से इतने लोग मर गए। 1928 में फ्लेमिंग ने एंटीबायोटिक की खोज की। 1941 से उन्नीस सौ बासठ का टाइम गोल्डन पीरियड है एंटीबायोटिक का, जब बहुत सारे एंटीबायोटिक आए। लेकिन अब हार्डली मैं 22 साल से प्रैक्टिस कर रहा हूं, एक भी नई क्लास ऑफ एंटीबायोटिक नहीं आई है। और एंटीबायोटिक के अगेंस्ट सारे बैक्टीरिया सेंसिटिव रेजिस्टेंस हो गए हैं। Microbial resistance is a major problem.
क्या होता है, जैसे इस पे एक बार ध्यान दे लीजिए प्लीज। आपको जुकाम हुआ, आपने जाके एक एंटीबायोटिक खाई, आपके शरीर में मान लीजिए बैक्टीरिया भी थे, तो इनमें से देखिए जो रेड डॉट है, एक बैक्टीरिया था जो रेजिस्टेंट था, बारह बाकी सारे बैक्टीरिया antibiotics से सेंसिटिव थे, लेकिन आपने पूरा डोज नहीं लिया, या आपने एक्स्ट्रा डोज ले लिया, या आपने बीच में छोड़ दिया, धीरे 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 रेजिस्टेंट बैक्टीरिया ग्रो करते गए, जो सेंसिटिव बैक्टीरिया थे वो मर गए, और आपका इन्फेक्शन पूरा ठीक नहीं हुआ, आपने दूसरे को दे दिया, उसमें भी रेजिस्टेंट इन्फेक्शन आ गया। So what are the causes of failure? Failure to complete therapy, skipping of prescribed doses, यानी कि आप, हम सब करते हैं ना, सब डॉक्टर के पास गए, पाँच दिन की दवाई लिखी, दो दिन में मेरा गला ठीक हो गया, अब तो ये अंग्रेजी दवाई है, गर्मी करेगी, बंद कर दो। दो दिन बाद आपने बंद कर दी, जो बैक्टीरिया मर गए, 90% बैक्टीरिया मर गए, जो 10% बचे, दे बिकम रेजिस्टेंट। फिर अगली बार जब आपको इन्फेक्शन होगा तो वही बैक्टीरिया इन्फेक्शन करेगा एंड फिर इसका इलाज नेक्स्ट लेवल पे जाएगा। स्किपिंग ऑफ प्रिस्क्राइब्ड डोज, तीन बार दवाई दी डॉक्टर साहब ने, लेकिन बहुत गर्म दवाई थी, मैंने तो दो ही बार खाई। देखिए इट्स नॉट पॉसिबल. अगर आपको एक डॉक्टर प्रिस्क्रिप्शन दे रहा है तो उसके पीछे कोई साइंटिफिक स्टडी है, लॉजिक है, वो इग्नोर नहीं करना। सेल्फ मेडिकेशन, जैसा मैंने कहा एंटीबायोटिक का पत्ता पड़ा है, खा लिया। बहुत पेशेंट्स आते हैं जो ऑलरेडी खा के अपने आप आ जाते हैं, या पड़ी हुई एंटीबायोटिक रीयूज कर रहे हैं। These are all causes of resistance. Main problem क्या है? ओवर द काउंटर अवेलेबिलिटी। मैं जल्दी से खत्म करूंगा, आई कैन अंडरस्टैंड। जैसा मैंने कहा शॉर्ट कोर्स लेना। <clears throat> एक मैसेज मैं फिर कहूंगा, for viral infections please there is no role of antibiotics. Atul ji आ जाइए। आई थिंक मैं इतना सा मैसेज दूंगा, will shift to the discussion mode.
Hello, अब एंटीबायोटिक पे बात चल रही थी, बहुत सारी चीज़ों पे बात चल रही थी, खासकर बैक्टीरिया, वायरस एंड ऑल। आज की डेट में सर्दी जुकाम होता है, हम डॉक्टर के पास नहीं जाते हैं, सीधे केमिस्ट के पास जाते हैं, उससे दवाई लेते हैं और अपने आप को ठीक करने की कोशिश करते हैं। एक मिथ है एंटीबायोटिक को लेके और बहुत सारी चीज़ें जो लोगों के बाद अगर डॉक्टर्स के पास भी जाया जाता है तो वो कहते हैं सर आप इतनी एंटीबायोटिक खा रहे हैं, आपकी बॉडी हार्म हो रही है, ये सारी चीज़ें हो रही है।
तो इस पे क्या खास बात कहना चाहते हैं?
जैसा मैंने कहा, antibiotics बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से होते हैं और लगभग मैं कहूँगा 70 से 80 प्रतिशत जो इन्फेक्शन हमें होते हैं, मोस्ट कॉमनली गले का इन्फेक्शन है या डायरिया जो बहुत कॉमन है, खासतौर पे बच्चों में आप देखोगे दे आर वायरल डिजीजेस, तो उनमें एंटीबायोटिक का एक्चुअली कोई रोल ही नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
लेकिन कुछ हमारी मानसिकता हमारे देश में ऐसे बन गई है कि एंटीबायोटिक मानो कोई अमृत है, वो हर चीज़ ठीक कर देगा, और लोग इतना ज़्यादा यूज़ करते हैं। I think दुनिया में सबसे ज़्यादा एंटीबायोटिक की खपत इंडिया में होती है, उन कारणों के लिए जिनके लिए एंटीबायोटिक की आवश्यकता ही नहीं।
नहीं तो ये ये जो आप बोल रहे हैं तो ये कहीं ऐसा तो नहीं है कि एक आ, एक आर्थिक जगत या एक मार्केटिंग का एक बहुत बड़ा टूल बना लिया गया है एंटीबायोटिक को?
देखिए, मैं इसके लिए सिर्फ एक ये, ये भी हो सकता है, लेकिन इसके लिए मैं एक व्यक्ति को या एक संस्था को जिम्मेदार नहीं ठहराऊंगा। ये हमारी मानसिकता का खेल है। हम सब यहाँ बच्चे बैठे हैं, साइंस पढ़ते हैं, इनको मालूम है बैक्टीरिया क्या होता है, वायरस क्या होता है। हमारी प्रॉब्लम यह है कि हम किसी चीज़ की डेप्थ में नहीं जाते हैं। आप कोई गोली खा रहे हैं, दवाई खा रहे हैं, मैं आपसे कहता हूँ किसी की बात मत मानिए, उसको उसमें देखिए क्या सॉल्ट जा रहा है, उसका क्या रोल है, वो मेरे बॉडी पे क्या असर डालेगा। सब गूगल भगवान है सबके पास।
हम्म हम्म।
हमारी दिक्कत यह है कि हम सेल्फ मेडिकेट करते हैं।
हम्म।
सेल्फ मेडिकेशन में ठीक है, आपको बुखार है, आपने पैरासीटामोल खा ली, ठीक है, वो जो ओवर द काउंटर है। लेकिन दिक्कत यह है कि antibiotics एक्चुअली आप देखें तो एक तरह की कीमोथेरेपी है, एक केमिस्ट केमिकल चीज़ से आप वो कर, तो कोई भी चीज़ आप पे असर डालेगी तो उसके चांसेस हैं वो एडवर्स रिएक्शन भी देगी।
खुद को ठीक कर रहे हैं।
हम उस पर ध्यान देते नहीं हैं।
हम्म हम्म। तो आ, क्या क्या किस तरीके के सुझाव देना चाहते हैं आप कि भाई ज़रूरी नहीं है कि आप इस तरीके की बहुत सी बार होता है। अभी लेटेस्टली एक मैंने केस देखा जिसमें कि आ, उनको तेज़ फीवर था, तब उनको जब टेस्ट किया गया तो उन्होंने डॉक्टर ये बोले कि साहब ये ये आ, सारे antibiotics तो फेल हैं, ये वाला ही एंटीबायोटिक इनके साथ काम कर सकता है। जब वो एंटीबायोटिक दिया गया तो उनकी बॉडी में एलर्जी शुरू हो गई और वो उसके कारण नहीं दे पाए। तो कहने का मतलब ये है कि ये सब क्या वाकई में रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जो कुछ खाया जा रहा है दवाई के माध्यम से, वो आपकी रूटीन लाइफ को कहीं इफ़ेक्ट कर रहा है? ये सबसे बड़ी बात है।
देखिए, ये दो स्तर पे इफेक्ट कर रहा है। एक व्यक्तिगत स्तर पे, से फॉर एग्जांपल मैंने आ, मुझे मेरा गला खराब हुआ, कॉमन यही होता है, मैंने एक एंटीबायोटिक अपने आप ले ली, वो मेरे को पाँच दिन लेनी चाहिए थी, मैंने दो दिन ले ली, उससे रेजिस्टेंस पैदा हुई मेरे बॉडी में।
ना हाँ बिल्कुल है। हम्म।
अगली बार वो एंटीबायोटिक काम नहीं करती, प्लस वो वो जो मेरे अंदर बैक्टीरिया थे भी वो दूसरे व्यक्ति में मैं ट्रांसमिट करता हूँ, खास के मेरे परिवार वाले व्यक्ति में, उसमें वो रेजिस्टेंट बैक्टीरिया गया।
हम्म। हम्म।
अब ये रेजिस्टेंट बैक्टीरिया जाते जाते हमारी पूरी सोसाइटी, पूरे देश में आ गया है।
जी।
अगर आप देखें, अगर आपको किसी को याद है, खासतौर पर पत्रकार बंधु होंगे, एक एन डी एम एक बहुत हुआ था, न्यू दिल्ली मेटेलोबेटा प्रोटीन दिया था, वो एक बहुत खतरनाक बैक्टीरिया है जिसका नाम ही उन्होंने न्यू दिल्ली कर दिया था और हमने बहुत विरोध किया गया था कि भाई इसका नाम, लेकिन वो इंडिया में सबसे ज़्यादा पाया जाता है, क्योंकि हमारी प्रॉब्लम ये हो गई है कि हम या तो दवाई पूरी नहीं लेते, या अपने आप ले लेते हैं, या चिकित्सक जितना देता है उतना नहीं लेते।
हाँ हम्म।
और ये प्रॉब्लम इतनी बढ़ गई है कि ऑन एन एवरेज अगर एक आईसीयू में 10 मरीज जीवन और मृत्यु के बीच कर रहे हैं, उनमें छः से सात ऐसे मरीज होते हैं जिनमें हार्डली कोई एक दवाई काम करती है, या अब तो ऐसे भी केस आ रहे हैं कि उनमें एक भी दवाई काम नहीं करती। हम इतने फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं कि मैं इस मरीज में करूं क्या।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो ये, ये बहुत ज़रूरी है ऐसे मंच पे हम ये मैसेज दें कि ये एक, ये एक महामारी है और ये दुनिया में सबसे ज़्यादा भारत में है, और ऐसा माना जा रहा है कि 2050 तक प्रति वर्ष कम से कम 10 लाख लोग मरेंगे ये रेजिस्टेंस की वजह से। दूसरी बात बताता हूँ, देखिए आपने इकोनॉमी की बात की, आज अगर मैं एक किसी फार्मा कंपनी का मालिक हूँ तो मैं उस दवाई में पैसा लगाऊंगा जिसमें मेरे को ज़िंदगी भर रिटर्न मिले, क्योंकि एक दवा डेवलप करने में करोड़ों करोड़ों रुपया लगता है।
हम्म।
तो कौन सी ऐसी दवाई होगी जो ज़िंदगी भर दे कि वो कोई डायबिटीज़ की बीमार की हो या ब्लड प्रेशर की हो। एंटीबायोटिक में लगाऊंगा तो उसको पाँच दिन, सात दिन, दस दिन, बारह दिन में मरीज ठीक हो जाएगा, मरीज ठीक हो गया तो लेना बंद कर देगा। तो दुनिया भर में एंटीबायोटिक पे रिसर्च ही बहुत कम हो रही है। Nobody wants to spend money. तो इसीलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम रियलाइज, आज की तारीख में हमारे पास जो, जो व्यक्ति मर रहा है उसको देने वाले एंटीबायोटिक जो हम दे रहे हैं वो सारे वो हैं जो 1950 जैसे कोलिस्टिन या बहुत सारे जो 1900, आप देखें सेप्ट्रान पहले बहुत चलती, अब सेप्ट्रान लौट के आ रही है क्योंकि कोई नई एंटीबायोटिक नहीं है।
हम्म हम्म। हाँ। सेप्ट्रॉन बहुत चलती है।
20 25 30 साल लोगों ने नहीं खाई तो बैक्टीरिया भी भूल गया, अब उस पर असर कर रही है।
<laughs>
तो पुरानी एंटीबायोटिक आ रही है, नई एंटीबायोटिक पर रिसर्च ही नहीं हो रही है।
हम्म हम्म।
तो इसीलिए ये खतरे की घंटी है साहब, and this is why we need to be very sensitive to this.
मतलब आज की डेट में हर घर में एक डब्बा मिल जाएगा जिसमें दवाइयाँ पड़ी में होगी। थोड़ा सा भी सर में दर्द हुआ सेरिडोन खा ली, थोड़ा सा कुछ और हुआ, और पैरासीटामोल तो नॉर्मल दवाई है जो लोग चलते फिरते खा लेते हैं, ब्रूफेन हो गई, और भी बहुत सारी ऐसी मेडिसिन है। ये ये कहीं ना कहीं आपकी आम ज़िंदगी के किडनी, लीवर, बाकी फंक्शंस पे असर करती है।
निश्चित तौर पर करती है, क्योंकि कोई भी चीज़ जो असर करेगी वो उसमें वो क्षमता होगी कि वो नुकसान भी पहुंचा पाए। इसीलिए मैं कहता हूँ जो भी दवाई, देखिए पैरासीटामोल हम इसलिए भी माफ़ कर देते हैं, दुनिया भर में ओवर द काउंटर मिलती है कि पैरासीटामोल जब तक एक सीमा से ज़्यादा न लें नुकसान नहीं करती। लेकिन आप देखें अमेरिका वगैरह में पैरासीटामोल पॉइजनिंग एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, क्योंकि अगर आप एक पैरासीटामोल 500 मिलीग्राम की गोली छः खा लोगे तो आपका लिवर ख़राब करेगी।
बैन बैन है, बैन है।
और अब हम केस देखने लग गए हैं जहाँ पे पैरासीटामोल पॉइजनिंग लोग लेके लोग आते हैं, क्योंकि किसी, जैसा अभी हमने मानसिक स्वास्थ्य पे डिस्कशन किया, किसी के पास टाइम नहीं है इतना ये देखे कि मैं क्या खा रहा हूँ, दर्द हुआ पत्ता खोला खा गए।
हम्म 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 नहीं, पर डॉक्टर साहब सबसे बड़ी बात है, आज की दौड़ में जिस दौड़ में आदमी जी रहा है उस दौड़ में उस आदमी को अगली एक घंटे बाद के बहुत सारे टास्क हैं, उसको उसके लिए जीना है, उसको उसके लिए भागना है, तो वो करेगा क्या? अपनी, अपने आज की डेट में मेरे बैग में कम से कम चौदह दवाई मिल जाएगी आपको, एंटी एसिड मिल जाएगी आपको, एक पैरासीटामोल मिल जाएगी, एक दर्द की दवाई मिल जाएगी, तो करेगा क्या आदमी?
देखिए, मैं मानसिक स्वास्थ्य का विशेषज्ञ नहीं हूँ, बट मैं ये कहूँगा, ये समझिए जान है तो जहान है।
हम्म।
आप जीना चाहते हैं तो दवाई लेके जी रहे हैं, वो जीवन नहीं है। वो कुछ समय के लिए आपको आराम दे देगी। आपकी अगर कमर दुख रही है तो वो पैरासीटामोल या डाइक्लोफेनेक ठीक नहीं करने वाला, वो जो संवेदना है दर्द की उसको हर लेगा कुछ समय के लिए, लेकिन आपको उसमें जाना पड़ेगा कि कल मैंने जोर से बाल्टी उठाई थी तो कुछ खिंच तो नहीं गया है, मैं रेस्ट करूं, मैं एक्सरसाइज करूं। एक चीज़ अच्छी है, देखिए हम नेगेटिव बोलते हैं, बट आप रियलाइज़ करें ना करें, कोविड के बाद से हम सब हेल्थ के बारे में कम से कम बात तो करने लगे हैं।
बहुत ज़्यादा कॉन्शियस हो गया, बहुत ज़्यादा कॉन्शियस।
अब मैं बच्चों को देखता हूँ, इतनी साइकिलिंग हो रही है, इतनी एक्सरसाइज हो रही है, that is a good sign. Yoga, अब तो पूरी दुनिया योग से योगा हो गया।
हम्म।
तो मेरा मानना यह है कि हमें रूट कॉज एनालिसिस करना जरूरी है कि ये असुविधा या ये डिस ईज जो हो रही है, इसका कारण क्या है।
हम्म। चलिए, थैंक यू डॉक्टर साहब, बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमें इतनी महत्वपूर्ण जानकारी देने के लिए, क्योंकि दवाई आप खाइए ज़रूर, परंतु उसके बारे में जानिए ज़रूर कि वो दवाई कौन सी है, आपके हेल्थ पे कहीं असर तो नहीं कर रही है, तो ये ज़रूर जानना ज़रूरी है। थैंक यू सर. और कमल जी से अनुरोध करूँगा कि आएँ और डॉक्टर साहब को एक स्मृति चिन्ह भेंट करें, प्लीज़ कमल सर।